हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज का ये वीडियो है स्टूडेंट blueprint पर आधारित। बहुत सारे बच्चों को बहुत सारे क्वेश्चन मन में उत्पन्न हो रहे हैं और यही जवाब मांग रहे हैं कि सर वास्तव में ये blueprint हमारे हित में है या नहीं। तो देखिए, ये blueprint से एक तरफ फायदे भी हैं और एक तरफ कहीं ना कहीं नुकसान है। फायदे हमको 30 से 35% है, वहीं नुकसान स्टूडेंट हमको 70 से 75% है। कहने का मतलब लगभग 70-65% हमको लॉस हो रहा है और वहीं पे 35% हमको फायदे हो रहे हैं। अब आप कहोगे कि कैसे 35% सर आप कह सकते हैं प्रॉफिट है और कैसे आप कह सकते हैं 75 या 70% हमारा लॉस है। फायदे की बात करते हैं कि आपको क्या-क्या फायदे हैं। सबसे पहले जो सिलेबस कटआउट हुआ था उसमें आप लोगों को बहुत सारा डाउट था कि कौन सा चैप्टर हट गया है, कौन सा चैप्टर नहीं हटा है। उसमें सॉलिड क्लियर नहीं हो पा रहा था जब सिलेबस आया था तब की मैं बात कर रहा हूं, उस पर यह क्लियर नहीं हो पा रहा था कौन सा चैप्टर हट गया, कौन सा चैप्टर हमको नहीं पढ़ना है। लेकिन अब इस blueprint से हमें यह क्लियर हो जाता है कि इस चैप्टर को नहीं पढ़ना है। जैसे क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स में दे दिया था सदिश विश्लेषण, सदिश अदिश जो सरल रेखा, पूरा डिटेल्स नहीं दिया था। अब इसमें क्या है, उन चैप्टरों को रखा ही नहीं है, तो यहां हमें एक प्रकार से फायदा है, यानी प्रॉफिट हो रहा है कि हम ये क्लियर कर पा रहे हैं कि इस चैप्टर को हमको पढ़ाई बिल्कुल नहीं करनी है। दूसरा चीज, दूसरा चीज ये स्टूडेंट कि पहले क्या होता था, हर क्वेश्चन का अथवा रहता था, लेकिन इस वर्ष जो है जैसे क्वेश्चन दे देगा 5 और 5 में से करना रहेगा 3, तो इसमें से एक नजरिए से देखा जाए तो कहीं ना कहीं स्टूडेंट को फायदा होगा। क्यों? कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि अथवा सहित क्वेश्चन नहीं बन रहे और कुछ में अथवा सहित बन रहे हैं, समझ पा रहे हैं। जैसे आपको दो क्वेश्चन दिया गया और एक क्वेश्चन में अथवा सहित बन रहा और दूसरे क्वेश्चन का अथवा भी नहीं बन रहा है और सिंपल भी नहीं बन रहा है। अब ऐसे में 4 में से आप एक कर पाओगे, और जबकि 4 में से 2 बनते हैं, एक क्यों कर पाते? क्योंकि अथवा का भी बन रहा है लेकिन उस क्वेश्चन का नहीं बन रहा है, तो वो अथवा ना ऊपर किसी का नहीं बन रहा है। तो ऐसे में क्या होगा, जैसे 5 क्वेश्चन आपको यदि दे दिया गया, उनमें से 3 करना रहेगा तो उसमें से बहुत आसान हो जाएगा। छांटो बढ़ाओ, मतलब जिसको आपको चूज करना है उसको चूज कर लो और उसी में से आप कंडक्ट करा लो, है ना, मतलब उसका नोट डाउन करके अपना आंसर लिख दो। तो ये दूसरा फायदा है। अब तीसरे फायदे की यदि बात करें स्टूडेंट, तो तीसरा फायदा ये है कि blueprint देकर के, blueprint देकर के सरकार ने एक क्लियर कर दिया है कि आपका एग्जाम होगा, इसमें अब कोई संशय नहीं है, कोई डाउट नहीं है। तीसरा प्रॉफिट ये है कि हमें अब क्लियर हो चुका है कि एग्जाम होगा 100% से हो। अब इसमें कोई भी संशय की बात नहीं रह गई, कोई भी 1% भी संशय नहीं है कि पेपर नहीं होगा या कि जनरल प्रमोशन होगा। तो ये तीन कुछ प्रमुख फायदे हुए। अब इसमें से नुकसान क्या है? देखिए, सबसे बड़ा फैक्ट स्टूडेंट, जो पहले blueprint आता था वो हर चैप्टर का अलग-अलग या इकाई यूनिट वार blueprint दिया जाता था।
तो हमको ये क्लियर हो जाता था स्टूडेंट कि इस चैप्टर से इतने नंबर का अध्ययन करना है। लेकिन अब टेंथ की बात करें या ट्वेल्थ की बात करें, दोनों में खंड बांट दिया है, तीन तीन खंड। अब तीन खंडों में से ये क्लियर नहीं है कि एक खंड में पाँच चैप्टर है, छह चैप्टर है। उन छह चैप्टरों में से किसमें से दो नंबर का पढ़ना है, किसमें से तीन नंबर या चार नंबर का पढ़ना है। हालाँकि दो नंबर का क्वेश्चन नहीं आएगा, तीन नंबर का और चार नंबर का। तो ये क्लियर वहाँ पे नहीं हो पा रहा है कि किस चैप्टर से हमें तीन नंबर पढ़ना है या किस चैप्टर से हमें चार नंबर पढ़ना है। पहले होता था कि क्लियर था कि इस चैप्टर से ओनली ऑब्जेक्टिव, लेकिन अब ये नहीं कहा गया है। अब ये तो कहा ही नहीं गया है कि इस चैप्टर से ऑब्जेक्टिव आएगा, सीधा सिंपल दे दिया कि इस खंड से दस ऑब्जेक्टिव, ठीक है, तीन नंबर कितने क्वेश्चन, चार नंबर कितने क्वेश्चन। ये सबसे बड़ा स्टूडेंट के लिए कमजोरी बन चुका है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जैसे चैप्टर वन केमिस्ट्री में केवल ऑब्जेक्टिव पढ़ाई कर रहे थे। मैं खुद ऑफलाइन पे चार पांच साल से लगातार ऑब्जेक्टिव उस पे से आ रहा था, जब से मैंने पढ़ा तब से वहां से ऑब्जेक्टिव आ रहा था, तो मैं खुद बच्चों को बताया था कि ऑब्जेक्टिव आता है। ऑनलाइन पे भी मैंने जो वीडियो अपलोड किया वहां भी बताया था ऑब्जेक्टिव आता है, लेकिन अब, अब तो भैया वहां से हमको सब्जेक्टिव भी पढ़ना पड़ेगा। तो ये सबसे बड़ा कमजोरी है हम लोगों के लिए, क्योंकि स्टूडेंट हमने पढ़ाया भी उस स्तर से और बच्चों ने पढ़ा भी है, लेकिन अब क्या पढ़ना पड़ेगा, पूरा डिटेल पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि चार नंबर का भी क्वेश्चन आ सकता है, तीन नंबर का भी आ सकता है, ऑब्जेक्टिव तो आ ही सकता है। दूसरा सबसे नुकसान ये हो रहा है कि जहाँ सौ नंबर के एग्जाम में पच्चीस नंबर का ऑब्जेक्टिव आता था, अब वहीं पे तीस नंबर का ऑब्जेक्टिव आ रहा है। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर तीस नंबर का ऑब्जेक्टिव आ रहा तो हमारे लिए खुशी की बात है। यार भाई, कोई भी क्वेश्चन यदि पांच नंबर का आता है या चार नंबर का आ जाता है तो वहाँ पर उसको हल करना आसान होता है, उसमें सॉलिड नंबर पांच के पांच मिल जाते हैं। लेकिन ऑब्जेक्टिव बीच के ऐसे ऑब्जेक्टिव आ जाते हैं कभी-कभी बनते ही नहीं है, तो पांच में से आपसे तीन ही ऑब्जेक्टिव बन पाए तो दो अंक आपके कट गए। ऑब्जेक्टिव में कोई चांसेस नहीं कि आधे नंबर आपको मिलेंगे, पूरे के पूरे माइनस होते हैं। पांच में से यदि तीन नहीं बना तो तीन नंबर पूरे कट जाएँगे, कोई चांसेस नहीं है आपको एक नंबर भी पाने का। लेकिन थ्योरी में यदि दो दो अंक के दो क्वेश्चन आ गए, यदि आप अच्छे से लिख रहे हो, थोड़ा बहुत भूल रहा है तो डेढ़ डेढ़ नंबर पा जाओगे, कुछ ना कुछ अच्छे नंबर पा सकते हो। तो यहाँ पर दूसरा सबसे बड़ा नुकसान। और स्टूडेंट ये जो आपका ब्लूप्रिंट आया है, बिल्कुल मैं तो कहना चाहूँगा कि मेरे अनुसार ये हितकर नहीं है, क्योंकि इस ब्लूप्रिंट के जगह यदि सरकार ये कह देती कि आपको रिड्यूस सिलेबस में से सभी टॉपिक्स को पढ़ाई करनी है तो बेहतर होता। किसी के मन में ये लालसा नहीं होती, किसी के मन में ये लोभ नहीं होता कि वास्तव में हमें ब्लूप्रिंट मिला है, हमें ब्लूप्रिंट के आधार पर पढ़ना है। अरे बिना ब्लूप्रिंट भी पढ़ लो उतना ही है जितना कि अब ब्लूप्रिंट से पढ़ाई करना पड़ेगा। हाँ, कुछ चीजें फायदे ऐसा नहीं है, लेकिन उन छोटी मोटी फायदों से हमें कुछ होने वाला नहीं है। कुल मिलाकर हमको तो पढ़ना उसी प्रकार से है जैसे बेसिक से।
और मैं शुरू से भी कहता था मेरे प्यारे भाइयों कि मेरे भाई सरकार की कोई भरोसा नहीं है, कब क्या हो जाए, इसलिए आप लोग अपने स्तर से पढ़ाई करो, क्योंकि वहां बैठे लोग चिंता करते हैं, मैं नहीं कहता हूं, बट अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट पूर्ण रूप से परफेक्टली रूप से नहीं दे पाते। एक तो पहले रिड्यूस सिलेबस करने में उनको छह महीने लग गए, अब blueprint देने में भी डेढ़ महीने लग जाते हैं। तो ये हालात है हमारे मध्य प्रदेश की शिक्षा नीति की। हमको तो कभी-कभी बड़ा अजीब फील होता है यार कि वास्तव में क्या वहाँ पढ़े लिखे बैठे हैं या कि कुछ कम पढ़े लिखे हुए बैठे हैं जो कि इस इस चीज़ को अच्छे से समझ नहीं पाते हैं कि क्या चीज़ बच्चों को दिया जाए, समय पर क्या दिया जाए। हर चीज़ में कुछ लागू नहीं, पढ़ाई पे ही ऐसा चल रहा है। तो इसके तो मैं अकॉर्डिंग कहूँगा तो उतना मैं एक प्रकार से वोटिंग की बात है तो मैं 90 परसेंट बिल्कुल इग्नोर करता हूं कि 90 परसेंट मेरे अकॉर्डिंग ये सही blueprint नहीं है, 10 परसेंट है जिसमें से केवल मुझे इतना बच्चों को फायदा लग रहा है कि पता हो गया कि इस चैप्टर को हटा दिया गया, इस चैप्टर को पढ़ाई करना चाहिए। लेकिन आप लोगों को एक बार पुनः मैं कहना चाहूंगा कि अब आप लोग परसेंटेज के पीछे मत भागना, नंबर के पीछे मत भागना मेरे प्यारे भाइयों। जिसको कुछ तरक्की करना, कुछ सक्सेस करना है, है ना, कुछ आपकी मंजिल को पाना है अपने आप को, तो स्टूडेंट अपने आप को यदि कुछ पहुंचाना है तो आप बेसिक से पढ़ो, पूरा hint by hint, topic by topic पढ़ो, ज्ञान बनाओ, है ना, जो भी आएगा उसे देखा जाएगा। परीक्षा की चिंता ना करते हुए पूरा विधिवत पढ़ाई करो, सभी चैप्टरों को पढ़ाई करो और बिंदास मेहनत करो, ऑटोमेटिक आप अच्छे नंबर से पास हो जाओगे। जरूरी नहीं है कि 95 परसेंट वाला बंदा ही ऊंचे स्तर तक पहुंचता है। जो जो भी सक्सेस हुए स्टूडेंट, जरूरी नहीं है कि उन्होंने 95 परसेंट ही लाया है। 40 से 45, 50, 55 परसेंट वाले भी आज दुनिया में अमीर के लिस्टों में नाम लिए जाते हैं। तो स्टूडेंट आप लोगों से कहना चाहूंगा कि आप लोग परसेंटेज के पीछे मत भागना, केवल आपको रेगुलर पढ़ाई करना और मेहनत करो, हम आपके साथ हैं। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अच्छा लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लेना। जय हिंद, वंदे मातरम।